रोज नया सूरज, रोज नया चांद, रोज प्रातः, रोज रात्रि, सब नई है। गंगा में बह रही धारा, घाट वही है, पर जल प्रतिपल नया है। काशी के दशाश्वमेध पे खड़े हो जाओ या हरिद्वार के किसी घाट पर, एक पल पहले जो जल मिला होगा वो जल अब न होगी, क्योंकि अब घाट वही है पर जल बदल गया। एक नई धारा आई है गोमुख से, गंगोत्री से। ऐसे ही जीवन का प्रतिक्षण नया है। एक ही दिन नौ वर्ष क्यों, एक ही दिन कोई त्योहार क्यों, एक ही दिवस कोई उत्सव क्यों? उत्सव का अर्थ होता है जो अपने उत्स से मिले, अंश अपने अंशी से मिले। कल कल कल्लोल वंतनी बहती हुई गंगा की धारा जब तक गंगा सागर में जाकर मिल नहीं जाती तब तक तीर्थ नहीं बनता। दुनिया में कहते हैं सारे तीर्थ बार बार, पर गंगा सागर एक बार क्यों? क्योंकि वहां जीव और शिव का मिलन है, जीवात्मा और परमात्मा का मिलन है। पर इस मिलन में एक बड़ी खास बात है, बड़ी विशेष बात है, और वो बात यह है कि गंगा अपने शीतल और मधुर स्वभाव का पूर्णतः परित्याग करती है। सागर से जैसे ही मिलती है, अब गंगा शीतल न रही, अब गंगा मधुर न रही, बल्कि सागर की तरह खारी हो गई। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नहीं। प्रेम गली अति सांकरी, तामे तू न समाही। क्या गैर यहां अपनों तक के साये भी न आने पाते हैं। ये जीवन प्रतिपल आनंद है। प्रतिपल जीवन में अनंत पुष्प खिल रहे हैं। प्रतिपल जीवन का एक नवीन सुगंध है। प्रतिपल जीवन में आह्लाद है। ये प्रतीक रूप में आने वाले नौ वर्ष, ये प्रतीक रूप में आने वाले त्योहार हमें बस याद दिलाते हैं, हमारी स्मृति को मजबूत करते हैं कि आज जिस प्रतीक के त्योहार में तुम उल्लसित हो, उमंगित हो, नृत्य कर रहे, गीत गा रहे, आह्लादित हो, ऐसे ही प्रतिपल रहो, क्योंकि ये जीवन परमात्मा का सर्वश्रेष्ठ then है। इससे बड़ा दान इस पृथ्वी पर, इस ब्रह्मांड में तुम्हें कोई नहीं दे सकता। लेकिन ये दान भी कभी-कभी तुम्हारे लिए जीवन समाप्त करने की शोक, दुख और पीड़ाओं का एक अंतहीन सिलसिला बन पड़ता है, क्योंकि तुम्हारे जीवन में कोई सदगुरु नहीं होते, क्योंकि तुम्हारे जीवन में कोई लिविंग आइडियल नहीं होता, जीवंत आदर्श नहीं होता। जीवन के प्रतिपल में जब जब तुमने उन्नति और उत्थान किया होगा किसी भी क्षेत्र में, तो तुम्हें कोई ना कोई गुरु, कोई ना कोई इंस्ट्रक्टर, कोई ना कोई टीचर तुम्हें हर पल जरूरत पड़ी होगी। फिर अपने आप को डिस्कवर करने में, who am I, why I am here, what I am doing, ये जानने के लिए क्या तुम्हें किसी ऐसे सेल्फ रियलाइज्ड पर्सन की जरूरत नहीं होगी जो तुम्हारे जीवन के प्रतिपल को नौ वर्ष बना दे, जो तुम्हारे जीवन के प्रति क्षण को ही मानो नवीन वर्ष बना दे। Happy new year तुम्हारे लिए एक दिन न, एक रात की बात न हो, बल्कि तुम्हारे लिए तो हर एक पल ही Happy New Year हो, नया वर्ष मंगलमय हो, बधाइयाँ चारों तरफ से गूंज रही हों तुम्हारे ही भीतर। एक संसार बाहर है जिसे तुम देखते हो इंद्रियों के माध्यम से, जिसे तुम महसूस करते हो मन के द्वारा, जिसे तुम पाने की चेष्टा करते हो अपनी इस बुद्धि से, पर विवेक के अभाव में, विजडम के अभाव में और तुम्हारी अंतहीन अनंत आवश्यकताओं और इच्छाओं के कारण तुम बड़े संकुचित और दुखी प्राणी बन उठे हो। ये नया वर्ष, यद्यपि ये अंग्रेजी का नया वर्ष है और मैं भारत में रहता हूं, सनातन संस्कृति में रहता हूं, हमारा चैत्र प्रतिपदा है, पर मैं कोई कंजर्वेटिव नहीं, मैं कोई संकुचित नहीं। मनाते हैं दुनिया में करोड़ों लोग इस दिन को भी नौ वर्ष की तरह। मैं न भी कहूँ तब भी तुम मनाओगे, लेकिन मैं इसके सार गर्भित अर्थों को तुम्हारे भीतर प्रविष्ट कराना चाहता हूँ कि तुम सार गर्भित अर्थ को जानकर इस अंग्रेजी नौ वर्ष को ही ऐसा बनाओ कि तुम्हारे जीवन के प्रतिक्षण 31 दिसंबर के रात 12 बजे केवल दो मिनट के नशा में किए गए नृत्य या दो मिनट की की गई मंदिर में तुम्हारी पूजा, दोनों ही बराबर है, क्योंकि सिर्फ उसी समय तुम मंदिर भी जाओगे और उसी समय तुम नशा करके भी आनंद में रहना चाहोगे। पर यह सब सदा के लिए नहीं है। न नशा टिकती है शराब की और न तुम्हारे पूजा के आह्लाद टिकते हैं सदा तुम्हारे साथ, क्योंकि वो कर्म कांड है। जितनी देर तक किया उतनी देर तक तुम्हें पवित्रता महसूस हुई और फिर लौट के बुद्धू घर को आए, लौट आए अपने उन्हीं वासनाओं में, लौट आए अपने उन्हीं संकुचित विचारों में, लौट आए विवेकहीन बुद्धि से इस अंतहीन संसार के सुखों को प्राप्त करने का एक जिद जो किसी को नहीं मिला, सिकंदर हो या कोई हो, और मिला तो कभी किसी बिना किसी वस्त्र के महावीर को मिला तो जंगलों में घूमने वाले किसी बुद्ध को मिला, तो गौतम कणाद मिला, तो विश्वामित्र मिला, तो किसी वशिष्ठ ऋभु अंगिरा नारद चैवन्य गालो। लेकिन एक बात याद रखो, अगर ये नौ वर्ष वास्तव में मनाना चाहते हो तो अपनी प्रज्ञा को बढ़ाओ और प्रतिपल, हर एक पल नया है। ईश्वर ने एक एक पल तुम्हें नया दिया है, एक क्षण एक एक निमिष नया है, कुछ भी पुराना नहीं। गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि पंडित वही है जो बीते हुए का शोक नहीं करता और भविष्य की कोई चिंता नहीं करता, कोई भय नहीं होता। ये दो चीजें जिसके जीवन में होती हैं, पांडित्य उसी के भीतर आता है और पांडित्य शब्द रह गए मात्र। इसलिए मैं तुमसे आह्वान करता हूं, मैं तुमसे निवेदन करता हूं, और निवेदन इसलिए करता हूं कि तुम दुख में हो और मैंने एक काउंटर खोल रखा है। जो दुखी हैं अपने अज्ञान के कारण, जो दुखी हैं अपने सेल्फ नॉलेज के नहीं होने के कारण, उनके लिए मैंने एक बड़ा सा दुकान खोल रखा है। वो दुकान जहां तुम्हें सेल्फ नॉलेज मिलता है, जहां तुम स्वयं को डिस्कवर कर पाते हो। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। तुम्हें सुख प्राप्त करने की जरूरत नहीं है, तुम सहज ही सुख की राशि हो। ये तो दुखों से तुम आच्छादित हो, दुखों को तुमने खरीदा है। मैं तुम्हें सुख प्राप्त करने के लिए नहीं कहता, मैं तुम्हें कहता हूं जिन दुखों को तुमने मूल्यों से खरीदा है, मोल लेकर खरीदा है, बस उन्हें छोड़ना सीख जाओ। और सदगुरु तुम्हें कुछ और नहीं सिखाता, तुम्हें उन चीजों को जो व्यर्थ चीजें हैं उनसे मुक्ति का मार्ग दिखाता है। सा विद्या या विमुक्त, ये विद्या वही है जो तुम्हें मुक्ति का, सेल्वेशन का, लिबरेट पूरी लिबर्टी लाइफ की नहीं चाहते, गुलामी चाहते हो, परेशानी चाहते हो, टेंशन डिप्रेशन चाहते हो, नहीं ना? तो फिर ये एक घंटे का नौ वर्ष क्यों मनाओ? मैं मना नहीं करता, क्योंकि कम से कम एक घंटे भी तो मना लो। शायद एक घंटे का ये स्मरण तुम्हारे जीवन में किसी सदगुरु की कृपा से तुम्हारे भीतर में ये कोई परमानेंट बन जाए, ये स्थापित हो जाए, ये स्थित हो जाए। लेकिन मेरी फिर भी एक आग्रह है आपसे कि जहां सूरज रोज नया निकलता है, जहां चंद्रमा रोज नया निकलता है, जहां रोज अंधकार भी होता है, जहां रोज प्रकाश भी होता है, ऐसे जगह में कोई प्रतीक रूप से केवल नौ वर्ष मनाने से कुछ नहीं होगा, बल्कि हमारे श्री कृष्ण नवकिशोर हैं, हमारी राधिका नवकिशोरी हैं। क्यों कहा जाता है उन्हें नवकिशोर और नवकिशोरी? वो सदा किशोर है। नव नवायमान, नव का अर्थ सदा नया भी होता है। नया, नया वर्ष ही नहीं, नया जीवन, नया आनंद, नया आह्लाद प्रतिपल। मैं चाहता हूं 2023 आप सबके लिए एक ऐसा वर्ष हो जिसमें अब अगले 24 का इंतजार न करना पड़े, बल्कि तुम प्रतिपल, हर पल, हर क्षण नव नवायमान श्री कृष्ण और राधा की शरण में रहते हुए, गुरु की शरण में रहते हुए, प्रज्ञावान होते हुए नौ वर्ष का आह्लाद तुम्हारे जीवन के प्रत्येक क्षण में हो, यही शुभकामना देता हूं। मनोकामना किसी की पूर्ण नहीं होती, शुभकामनाएं पूर्ण होती हैं। मैं शुभत्व से भरकर समस्त देश और दुनिया के लोगों को अपनी शुभकामना 2023 के लिए देता हूं। आपका प्रत्येक क्षण नौ वर्ष हो। जय श्री राधे, जय श्री कृष्ण।